सब्सक्राइब तो आर यूट्यूब चैनल मसाला टीवी रेसिपी यह स्टार्टर है वन बाइट के चोड़े होड़े सम रोल्स बनाएंगे बड़े क्विक रेसिपी है यह भी यहां पिके गार्लिक पेस्ट चिकन के स्टिप्स हैं वो इसमें शामिल करेंगे टोमाटो केचफ ग्रीन चिली का पेस्ट है चोटी वाली अरीमेचों का पेस्ट हमने शामिल करना है थोड़ा सा चटपड़ा बनाएंगे इसको थोड़ा से जाएगा लेमन जूस प्ती हुई लाल मिर्चे चिकन पाउडर वाइट पेपर और नमक अब इसको इतना पकाना है कि चिकन गल जाए और जितना यह सौस है यह चिकन को पर जो है लेपट जाए अच्छे से मांड़ा पटिया आप अपने जिस साइज का आपने बनाना है उसके साथ साब इसको काट लें लेकिन हम इसको बिल्कुल वान बाइट बनाएंगे और वाम इसको थोड़ा सा छोटा काटेंगे बिल्कुल इस तरीके से जोगे कटिंग हमारी आप मांड़े को हमेशा फिरिज में रखें या बाइर रखें तो कवर करके रखें अगर आप ऐसी खुला छोड़ देंगे तो ड्राय होगा तो यह फोल्डिंग में टूटेगा आप जब भी इसको फोल्ड करेंगे कुछ भी बनाएंगे तो यह तूटने लगेगा तो हैंडलिंग इसकी थोड़ी से कैरफुली करें जब भी बनाने हैं तो आप इसको कवर करके रखें अखबार के अंदर किसी भी पेपर के अंदर क्रेकर का चिकन जो है तैयार हो गया इसको थोड़ा दा निकाल कि हम थंडा कर है और इस्टिप आपने उस्ती ही काटनी जितना बड़ा आपने रोल बनाना मांड़ा बड़ा सैंसिटिव होता है इसको यहां पर हम एक छोड़ी से पट्टी लगा रहे हैं क्यों कि यह देखें जिकन को पर थोड़ा सॉस लगा हुआ है अगर हम पट्टी नहीं लगाएं इनको भी करेंगे फ्राइए चैक कर लेते हैं हमारा वाइल जो है बिल्कुल पर्फेक्ट है बिल्कुल पर्फेक्ट मांडे वाली कोई भी चीज ओ समोसे हो रोल हो जितनी धीमी आज के उपर फ्राइए ना उतने जादे देर तक क्रिस्पी रहेंगे अगर आप बहुत गरम तेल में डाल देते हैं फौरण से कलर आ जाता है तो फौरण से तयारत हो जाएंगे लेकिन विदिन वन और टू मिनट वो बिल्कुल जो है ना सौगी हो जाएंगे नरम हो जाएंगे तो लिएदा बिल्कुल धीमी आज के उपर आपने फ्राइए कर दार को जाएगा और फिर जब आप एंडवे जलाने जाएंगे तो फिर कलर में वेरिशन आ जाएगा